बच्चे का कैलिबर किस चीज़ में है, कई बार पेरेंट्स भी बिजी होते हैं, उनको भी आइडिया नहीं लगता और बच्चा खुद से डिस्क्लोज करता नहीं है।
उसका मतलब नोटी है काफ़ी, वो एक जगह मतलब उसको 5 मिनट भी बिठा नहीं सकते हम। कंसंट्रेशन का मतलब मेन है, लर्न जल्दी कर लेती है, लेकिन मेन उसको मैं सीटिंग का नहीं है उसमें। आप उसको 5 मिनट आप उसको खड़ा भी नहीं कर सकते, वो इधर से उधर, उधर से इधर।
तो लाइक हमने देखा कि जैसे हमारे टाइम भी ना, जब हम 11th 12th में थे या तो अकेडमिक्स में बहुत अच्छा करते हैं जो स्टूडेंट्स, ज़रूरी नहीं है कि लाइफ में वो सक्सीड कर रहे हैं। बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं, they are average and below average, but they are very good, very much successful in their career. तो जब हमें वो फेथ में कमी लग रही है एजुकेशन सिस्टम में, तो हम हमारे बच्चों में कैसे वो इम्पोज करें कि नहीं, तुम्हें ये करना है, तुम्हें अच्छे से पढ़ना है, तो you will be able to succeed in life. Because even we feel कि there are some pitfalls in our education system, तो how can we impose this thing among our children?
ती 7th में है और वो है ना एक जगह टिक के बैठ के नहीं पढ़ती है। होशियार है पढ़ाई में, बट इधर उधर इधर उधर घूमती रहेगी वो। क्या किया जाए उसके लिए?
सर ये मेमोरी स्पीड बहुत कम है जो बच्ची साथ में, और एक कंसंट्रेशन भी नहीं करती है ये, इसका बहुत प्रॉब्लम। आजकल के बच्चे जिस तरह बैठते ही नहीं पढ़ाई पे, या तो फ़ोन ले लिया या फिर और कुछ माइंड में चलता रहता है, तो फोकस बिल्कुल नहीं है पढ़ाई।
सर जब तक बच्चा पेरेंट्स से कंट्रोल में रहता है, मतलब up to 8th 9th 10th, तब तक तो बच्चा स्टडी में भी अच्छा कर रहा होता है। और जैसे ही हम उसको फ्री छोड़ते हैं, थोड़ा सा वो +1 में +2 में आया, तो एकदम इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी डाउन हो जाती है। बच्चे में कैलिबर भी है, लेकिन कहीं ना कहीं उसको डिस्ट्रैक्शन जो होती है वो प्रॉब्लम क्रिएट करती है।
क्योंकि बच्चे क्या ना जैसे कि रिवीजन पर ध्यान नहीं दे रहे मेरे हिसाब से। मेरा बेटा, मैं बात करूँ, जैसे अगर वो एग्जाम में 9 क्वेश्चन करके आ गया, 10 तो वो अटैम्प्ट नहीं हो पाया उससे, तो मैं कहूँ उसको देखो क्यों अटैम्प्ट नहीं हुआ, इसको घर पे आके देखो, बुक से करो। अरे पापा अब तो खत्म पेपर हो गया, तो क्या करना है इसको अटेंड कर करना, जो छूट गया तो छूट गया। तो वो फिर आगे चल के प्रॉब्लम क्रिएट होती है इससे। हाँ, या मान लीजिए बच्चा अगर 1 घंटा पढ़ भी रहा तो 1 घंटे को क्वालिटी टाइम उसको उतना दे नहीं, वो फॉर्मेलिटी पूरी कर दी, 1 घंटा पढ़ लिया मैं तो। ये सब मतलब बच्चा को पढ़ाई की इम्पोर्टेंस मतलब उस लेवल पर जो आनी चाहिए जिस एज के हिसाब से, उस लिए नहीं आ रही है। मतलब या तो नहीं, बच्चे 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 होते हैं, लेकिन एज के हिसाब से उतनी उतनी आनी चाहिए कि पढ़ाई की इम्पोर्टेंस क्या है, तो उस वो भी थोड़ी सी प्रॉब्लम है।
सर मेरा बेटा 6 क्लास में है अभी, तो वो जो है ना पढ़ाई के टाइम जो है वो मतलब मन लगा के पढ़ेगा, लेकिन उसके बाद में जैसे उसका एग्ज़ाम आएगा, एग्ज़ाम के बाद में वो बस वही उसको टाइम देंगे कि तो 1 घंटा तेरे को जो है ना 2 घंटा पढ़ना है। पढ़ने के बाद में वो जैसे उसका काम पूरा हो गया, उसके बाद में गेम खेलने के लिए तुरंत मतलब वो फोर्स करेगा कि मैं गेम खेलना है, अब मेरी पढ़ाई होगी, अब तो मेरे को गेम खेलना ही है। लेकिन नंबर तो अभी काफ़ी ठीक ला रहा है वो है। तो मैं बस यही है कि नेक्स्ट ये आपके हिसाब से देखते हैं अभी।
में मिला ही होगा कल। हाँ, वैसे तो पढ़ाई में कोई प्रॉब्लम नहीं है, टीचर से भी कोई प्रॉब्लम नहीं आता, लेकिन वो पढ़ाई से ज़्यादा खुद का एक क्लास की पढ़ाई के ज़्यादा उसको नॉवेल पढ़ने का ज़्यादा शौक हो गया।
ध्यान ही नहीं देती है वो, बहुत ज़्यादा स्लो है, बहुत ज़्यादा स्लो। शुरू से लेकर लास्ट तक यही कंप्लेन आती है टीचर की कि बहुत ज़्यादा स्लो है, इधर उधर ध्यान ज़्यादा रखती है।
मोबाइल मोबाइल पढ़ता है अच्छे से, मतलब ऐसा नहीं है कोई प्रॉब्लम नहीं है पढ़ाई में, पर मोबाइल को थोड़ी थोड़ी देर में पढ़ा 15 मिनट फिर मोबाइल, ब्रेक में मोबाइल चाहिए। बहुत मना करते हैं कि मोबाइल मत देखा, मम्मी कुछ नहीं होता, 10 मिनट देखूंगा बस, थोड़ी थोड़ी देर में। पढ़ाई में भी कोई दिक्कत नहीं है, मतलब कोई कंप्लेंट नहीं है टीचर से कभी भी, पढ़ने में बहुत अच्छा है, पर मोबाइल नहीं छोड़ते हैं बच्चे।
मेरे दो बच्चे हैं, दोनों बहुत अच्छे हैं, पढ़ाई में भी अच्छे हैं, गुड हैबिट है, पर बेटा है शाई नेचर का है, मतलब किसी से इतनी जल्दी घुल मिल नहीं पाता वो, ठीक है। उसको आप जैसे आपके साथ 4 दिन 5 दिन रहेगा तो आपको थोड़ा थोड़ा बोलेगा, अदरवाइज किसी से इतनी बातें नहीं करता। पढ़ने में अच्छा है, दोस्तों के साथ फ्रेंड सर्कल अच्छा है, खेलता है। जैसे कोई अचानक आता है उससे बोलते हैं कि कुशाल बेटा ये बताओ, तो वो बोलता है कि मम्मा थोड़ा सा शर्म महसूस करता है, है ना। और कोई इशू नहीं है, बस वो थोड़ा सा पता नहीं नेचर में ये क्या होता है क्या।
ये बारात में डांस तो करता है कि नहीं करता, ये आपको
नहीं नहीं, वो भी पता है क्या, जैसे कि डीजे यहाँ पे है, यहाँ पे सब डांस कर रहे हैं, तो उसको अलग से जाके कहीं पे, यस नो, ये भी नहीं, अपना अलग से जाके ग्रुप में, जैसे वंस एक बच्चा है, दो बच्चे हैं, जैसे उसके भाई हैं कजन्स, उनके साथ डांस कर लेगा, बट सबके सामने नहीं करता, उसकी ये प्रॉब्लम है। और दोनों बच्चों में कोई भी दिक्कत नहीं है, ना कोई मोबाइल का है, ना किसी चीज़ की कोई बात है। हाँ।
वही कंसंट्रेशन का तो प्रॉब्लम है ही, पढ़ाई में भी बिल्कुल जी नहीं लगता, स्लो भी बहुत है, और मतलब बोलते हैं ना चंचल बहुत ही ज़्यादा है, इस जगह टिकेगी नहीं। और बस वही सेम प्रॉब्लम, भूल भी बहुत जाती है जल्दी, जो पढ़ाई करती है उसको याद भी नहीं रहता, और पेपर में तो भूल ही जाएगी, अगर घर पे थोड़ा बहुत भी याद आएगा, पेपर आएगा तो सब भूल जाएगी, छोड़ छोड़ के आ जाएगी, मतलब है।
ठीक है, कल बच्चों ने भी
क्लास वर्क भी नहीं होता उसका कंप्लीट, मतलब मैडम अगर क्लास में भी, इसकी बेटी और मेरी दोनों सेम क्लास में है, मतलब दोनों 6 में ही है अभी, और बचपन से यही एक कंप्लेन है, होमवर्क पूरा नहीं हो कर पाती, जहाँ क्लास वर्क भी कराते हैं मैडम तो आधा छोड़ के आ जाएगी, उसका मैडम पूरा करा देगी तब तक एक या दो होगा क्वेश्चन, मतलब यहाँ तक स्लो है।
का प्रॉब्लम एक ही है, तो पेरेंट्स और बच्चों का कैसा अटैचमेंट होना चाहिए, तो ये सारा प्रॉब्लम हम दूसरों से तो शेयर करते हैं, हमारे बच्चे ये करते हैं वो करते हैं, लेकिन हम बच्चों के साथ बैठ के ऐसा कुछ नहीं करते हैं कि जो हमारे दोनों का बीच का प्रॉब्लम है वो सॉल्व ही नहीं हो रहा है। फ्रेंड्स के साथ सर के बच्चे हमारे ये करते हैं, बच्चे बोलेंगे हमारे पेरेंट्स हमारे साथ ये करते हैं, लेकिन हम जो जिनसे सॉल्यूशन है वही नहीं हो रहा है बच्चे और पेरेंट्स के बीच में। दूसरों से बता के कोई सॉल्यूशन तो मिलता नहीं है, तो ये बीच का क्या करें तो हो जाए ठीक थोड़ा।
50% तो हो ही सकता है, मतलब 100% नहीं हो सकता है तो।
सर मैं बोल रहा था, ये यहाँ पर पेरेंट्स तो सबको अपना अपना फीलिंग्स बोल रहा है, लगभग लगभग सब सिमिलर ही है। हाँ, मैं चाहता हूँ कि कुछ बच्चों से उसका फीलिंग क्या है उससे बच्चों से बात करा लीजिए। बहुत सारा साइकोलॉजिकल, क्योंकि वो बोल नहीं पाता है और हम समझ नहीं पाते हैं, ये प्रॉब्लम होता है।
पर्सनैलिटी डेवलपमेंट रिलेटेड कुछ सेमिनार है, कुछ बताया जाएगा। अच्छा, बहुत से ऐसे लोग यहाँ पर होंगे जिनके बच्चों ने कल डीपीएस में 6, 7th, 8th और 9th ये डेमो देखा होगा। वैसे कौन से ऐसे पेरेंट्स हैं जिनके बच्चे 6, 7th, 8th, 9th में हैं? Please raise hand. अच्छा, इतने लोगों के घर में बच्चों ने थोड़ी हलचल तो मचाई होगी। मचाई? किस किस के घर में हलचल मचाई? जरा थोड़ा सा हाथ उठाइए। हाँ, ये अब लग रहा है कि हलचल। अब देखिए उस हलचल का क्या परिणाम है, यहाँ भी थोड़ी सी हलचल हो रही है। अब कुछ कुछ सब अवेयर होके आए हैं कि कुछ तो है, अब वो क्या है और कैसे है। सबसे पहले बात, जो कुछ है वो तो थोड़ा बहुत डेमो में आ गया। अब बात ये हो रही कि ये जो कुछ है वो कैसे होगा। सबसे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये वंडरफुल क्वेश्चन है। इसी वंडरफुल क्वेश्चन को बिल्कुल सिंपलेस्ट फॉर्म में इसको करने के लिए हमारे कुछ जानकार भाई साहब हैं team 360 से, 10 सालों से इसी चीज़ को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, बड़ा लंबा एक्सपीरियंस है। कई बच्चों को इन्होंने इस ये टफ टास्क को बड़ा सिंप्लीफाई करके पेश किया है। तो मैं चाहता हूं, और मैंने इनसे पर्सनल रिक्वेस्ट किया कि ये हमारा जो IOCL परिवार है इसके लिए भी आप दिए, क्योंकि बहुत दूर दूर इन्होंने देश नहीं विदेशों में भी ये सेमिनार दिए हुए हैं और वहाँ के बच्चे भी इससे बहुत बेनिफिशियल हो रहे हैं। तो हमने कहा जब दूर दूर के लोग हो रहे हैं तो अपने घर वाले क्यों रह जाएं। तो मैंने इनसे रिक्वेस्ट किया कि आप आइए, हमारे यहाँ ऐसा प्रोग्राम कीजिए, हमारे बच्चों को लाभान्वित कीजिए। तो मैं अब team 360 से विपुल जी को बुलाना चाहता हूँ। एक बार जोरदार तालियां हो जाएं उनके लिए।
हम लोग मुंबई से हैं, team 360 से, और प्रोफेशनली मैं खुद कॉर्पोरेट ट्रेनर हूँ। LIC government of India के लिए लेक्चर्स लेता रहा हूँ, क्वांटम फिजिक्स पे मैं लेक्चर्स लेता रहा हूँ। बट ग्रेजुअली I realise कि उनके लिए लेक्चर ले रहे हैं जो पहले से अपने करियर में सेटल्ड है। क्यों? क्योंकि मेरा कार्य ऑफिसर्स क्लास में लेक्चर लेने का ही था। उसके पहले या बाद में जब तक मैं उस प्रोफेशन में रहा, मैं कभी बच्चों से मुखातिब नहीं हुआ और ना ही मेरा ऐसा कोई मंशा थी या दिमाग में था।
आज आपसे मुखातिब होने का रीज़न ही यही है कि हम एक ऐसा यूनिक प्रोजेक्ट लेके आए हैं जो बच्चों से रिलेटेड है। ऐसा है, देखिए मैं आज आपसे मुखातिब हुआ हूँ तो फर्स्ट टाइम नहीं है, ऐसे बहुत प्रोग्राम हम ऑलरेडी कर चुके हैं। 3 दिन पहले मैं nepal था, काठमांडू में हम लोगों ने ये प्रोग्राम किया। उससे पहले Australia, America, UAE, Canada, Toronto, बहुत जगहों पे हम लोग प्रोग्राम करते रहे और करते हैं। आप लोगों से जो मिल रहे हैं, बात हो रही है, वो पर्टिकुलर 2 सब्जेक्ट्स के ऊपर होगी। वो 2 सब्जेक्ट क्या है जो यहाँ काफ़ी बच्चे तो देख चुके हैं। आज आपसे बात करना इसलिए ज़रूरी था कि डिसीजन मेकर्स पेरेंट होते हैं, तो पेरेंट्स से ही बात की जाए और उसको प्रोग्राम को कोई अमली जामा पहनाया जाए। ठीक है, मैंने मेरे प्रोफेशन का जिक्र किया, मैं ऑफिसर्स क्लास में लेक्चर लेता रहा हूँ। एक बार 2012 में मुझे दूरदर्शन पे लेक्चर के लिए बुलाया गया और सब्जेक्ट वाज वेरी सिंपल। जो बच्चे आईआईटी में सेलेक्ट नहीं हो पाते और समवेयर मेडिकल में सेलेक्ट नहीं हो पाते, वो डिप्रेशन में ना आ जाए, सुसाइड नहीं कर ले, इसलिए विपुल जी ऐसा कोई मोटिवेशनल टॉक, ऐसा कोई भाषण दे दो, ऐसी कोई जड़ी बूटी दे दो, खिला दो कि इनके अंदर से ये जो हेडेक है हमारा सॉल्व हो जाए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। और मुझे लगा बच्चे ही तो हैं, क्या है, मोटिवेट करना कर देंगे। I did that, I went there to deliver, they were sitting in front of me और वहीं से कहानी चालू हुई। Meanwhile they gave me a page, like एक कोई एनजीओ का उनका या रिसर्च वर्क था, they gave me कि you just keep this thing in your mind जब भी आप बातचीत करें। वो पेज या एनजीओ का जो उनका वर्क था, रिसर्च वर्क था, उसके अकॉर्डिंग राजस्थान में एक प्लेस है, अगर आपकी जानकारी में हो तो कोटा, अगर आईआईटी करना है तो वहाँ भेज दो, मेडिकल करना है तो वहाँ भेज दो। अब तक वहाँ 16,000 बच्चों ने सुसाइड किया है या डिप्रेशन के शिकार हुए हैं। It was unexpected for me, eye opening for me कि यार इतनी क्या कायरता आ गई। मतलब ये कि अगर आईआईटी में सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो फंदे पे झूल जाओ, या मेडिकल में सिलेक्शन नहीं हुआ तो आप ऐसे डिप्रेशन के शिकार हो जाओ। इसलिए we were thinking कि यार कुछ ऐसा लेके आए जिससे ये समस्या का समाधान हो सके और बच्चों को सक्सेस मिल सके। उसी को ध्यान में रखते हुए आज हम 2 प्रोजेक्ट लेके आए हैं। एक लेके आए हैं जिसका नाम है डर्मेटोग्राफिक्स मल्टीपल इंटेलिजेंस टेस्ट, जो कि सिंगापुर बेस्ड कंसेप्ट है। एक है पीनियल ग्लैंड एक्टिवेशन प्रोग्राम, जो कि जापान बेस्ड कंसेप्ट है। मैं दोनों पे बात करूंगा, but before that I would like to ask some questions regarding जो भी बच्चों के आप लोगों की पढ़ाई एंड ऑल, लेकिन पेरेंट्स से जरूर पूछूंगा। इतने सारे पेरेंट्स बैठे हैं, आप लोगों को क्या लगता है the challenges of yours, like आपको अगर बच्चों की पढ़ाई से रिलेटेड है तो मैं पूरा भी चांस दे रहा हूं, मैं तो बात करूंगा ही, बताऊंगा ही, क्योंकि बच्चों से तो कल मेरे हिसाब से most of the students have attended, सबने अटेंड किया होगा। कितने जिन्होंने कल मुझे सुना है? ऑल है, सबने कर रखा है, तो तुमसे तो बात करने का कोई मतलब ही नहीं है, ये सब जानते हैं। आप पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है कि आपको क्या क्या चैलेंजेस लगते हैं कि हाँ ये प्रॉब्लम है, ये दूर होनी चाहिए पढ़ाई से रिलेटेड। अगर एक भी है just raise your and tell me, उसके ऊपर ही बात करेंगे ताकि मैं इधर उधर नहीं हूँ, डेविएट नहीं हूँ और सब्जेक्ट के ऊपर रह के बात कर सके। तो आप पूरी तरह से स्वतंत्र हैं, बताएं क्या क्या चैलेंजेस है that you are facing nowadays, anything that you would like to share. Phone नहीं छोड़ता है, एक तो फोन की आ गई समस्या है, फोन की तो फोन
फोन और एक कार्टून।
अच्छा, कार्टून मतलब टीवी पे?
हाँ जी, कंपलसरी है, हमने देखना ही देखना है।
बच्चे बोलते हैं मोबाइल के बिना पढ़ाई नहीं होती, इसलिए हमको देना पड़ता है।
बिल्कुल सही कहा।
बताइए, सब अंदर से ही मतलब जो गूगल में सर्च करके पढ़ाई करनी पड़ रही है।
सही बात है,
ये बताते हैं।
बच्चों में लैक ऑफ कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है, यही मेन बात है कि वो कंसंट्रेट नहीं कर पाते। डिस्ट्रैक्शंस उनके लिए बहुत हैं, वो मोबाइल है, फ्रेंड सर्कल है या कुछ भी है, डिस्ट्रैक्शंस बहुत है और वो कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे। और मे बी उनका जो सिलेबस है वो भी उनको लगता है कि वो ओवरलोडेड हो जाते हैं उस चीज़ के साथ।
एक्चुअली मेरे बच्चे तो अभी छोटे हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, बट इनमें पेशेंस लेवल बहुत कम है। नहीं आ रहा है बस फेडअप, क्या भी नहीं हो रहा है ये, इसको छोड़ दो, अभी नेक्स्ट कुछ ले आओ, ये सब्जेक्ट ख़त्म करो। बट पेशेंसली अगर आपको नहीं आ रहा है तो आप मैथमेटिक्स कर रहे हो तो कंटिन्यू करो, नहीं आ रहा है it's okay, ठीक है, मगर उस पर थोड़ा स्ट्रेस दो, बट नहीं, पेशेंस लेवल is very weak.
की कमी होती है, बच्चे मतलब उनका पूरा 100% नहीं देते। मोबाइल खेलना है, ये करना है, 2 मिनट बैठे, थोड़ा इधर गए उधर गए, कंसंट्रेशन के साथ नहीं करते पढ़ाई, इसीलिए पूरा 100% आउटपुट नहीं मिलता।
कंसंट्रेशन में बुक्स में नहीं होते हैं सर।
पढ़ाई में कंसंट्रेट नहीं कर पाते।
हाँ
वही है सर, पूरा दिन गेम्स खेलना है, बस खेलना है गेम्स, टैबलेट वही है, कार्टून नेटवर्क देखना है बस।
ठीक है,
पेरेंट्स का प्रेशर काफ़ी ज़्यादा है, पेरेंट्स को कि आप करो करो करो, तो they stop paying any attention कि ये तो बोलते रहते हैं, हम नहीं सुनेंगे, अब इनका काम है बोलते रहना।
ये एक्चुअल में जख्म है जो अब निकल कर आया है।
नहीं, वो हाँ ये है, ये सब घर में यही प्रॉब्लम है और उस वजह से बच्चे भी फोकस नहीं करते। और शायद हम लोग भी बच्चे बहुत एक या दो हैं हमारे पास बहुत, तो उस वजह से भी पेरेंट्स उनके ऊपर ओवर अटेंशन जो होता है ना, ओवर हो जाते हैं, ये भी है, उसी वजह से बच्चे फेडअप हो जाते हैं, ये भी एक रीज़न है।
बिल्कुल
हो रहे हैं न्यूज़ तक के लिए मतलब बोरिंग है। और जैसे कि टीवी के लिए बोले थोड़ा सा देख लीजिए, मम्मी बोर हो रहे हैं, टीवी भी नहीं चाहिए, पढ़ाई चाहिए बस इनको। और पढ़ाई इनके हर वक्त तो नहीं होना चाहिए ना, थोड़ा रेस्ट भी होना चाहिए, वो चीज़ नहीं चाहिए इनको।
मैं इतनी देर से ये सोच रहा था सिंगापुर भेजते हैं, वहाँ साइंटिस्ट उसकी स्टडी करते हैं, जिसके बेसिस पे एक 30 पेज की रिपोर्ट बन के आती है, जिससे आपको ये पता चल जाता है कि आपका बच्चे का इंटरनल ब्रेन किस चीज़ के लिए बना है। Engineering, medical, IAS, doctor, businessman, जिसके लिए भी बना है वो रिपोर्ट में आ जाता है। अपार्ट फ्रॉम this, आपका बच्चा बातों को मन में तो नहीं रखता, स्टेज पे जाने से तो नहीं डरता, इंग्लिश में बात करने से तो नहीं घबराता, डिप्रेशन या सुसाइड का शिकार तो नहीं है। ऐसा कोई भी चैलेंज है तो रिपोर्ट में निकल के आ जाता है। इसके अलावा आपके बच्चे का लर्निंग पैटर्न क्या है, आधे से ज़्यादा समस्या यहीं पे आ जाती है। लर्निंग पैटर्न मतलब उसको याद किससे जल्दी होता है, देख के, सुन के या लिख के। अगर देख के याद कर रहा है तो वो विजुअल पार्ट का बच्चा है, अगर बोल के या सुन के वाला है तो वो ऑडिटरी मोड का बच्चा है, और लिख लिख के करने वाला है तो वो काइनेस्थेटिक मोड का बच्चा है। Doctor, businessman, politician, sports person, musician, जिसके लिए भी बना है वो रिपोर्ट में निकल के आ जाता है। अपार्ट फ्रॉम this, आपका बच्चा बातों की गांठ तो नहीं बांधता है, मन में तो नहीं रखता है। आजकल ये भी एक बहुत बड़ा इशू है, आप कुछ कह दो तो वो पकड़ के बैठ जाते हैं और 20 दिन तक पता नहीं चलता है। 20 दिन बाद वो खुलासा होएगा, वो अब तक लिए ही बैठा है क्या उस बात को, ठीक है ना। तो वो बताते भी नहीं और अननेसेसरी गैप क्रिएट होता है। वो इससे हमें पहले ही दिन पता होता है, जब रिपोर्ट बन के आती है तो हम पहले दिन पेरेंट्स को गाइड कर देते हैं कि ये हैंडल विद केयर है, इस मामले में ध्यान रखना, ये गलती अपने को नहीं करनी है, अदरवाइज गैप बढ़ जाता है उससे, ठीक है। और जैसे ही आप उसके अगेंस्ट उल्टा अपोजिट करना शुरू करते हैं वो चीज़ ही खत्म हो जाती है, मैं बताऊंगा अभी आपको। उसके अलावा किसी तरह का कोई stage phobia, throughout English medium में पढ़ने के बाद भी इंग्लिश नहीं बोल पाते हैं, थ्रू आउट ऐसे फैमिली एनवायरनमेंट में ऐसी जगह पर रहने के बाद भी स्टेज के साथ उतने कंफर्टेबल नहीं होते हैं, जबकि आज के टाइम में 90% चाहिए ही नहीं, 95 70 वाला हो लेकिन उसमें और सारे गुण होना तो वो ऑलराउंडर टाइप, क्योंकि कंपनीज एक्सपेक्ट करती है कि यार तू सब कुछ कर दे, तेरे को ले लिया ना 10 लाख में, 20 लाख में, 50 लाख में, तो तू हमारा सारा काम कर दे। एक काम के लिए तो आजकल कंपनीज भी प्रेफर नहीं करती। We run a company, तो हम इस बात को बहुत अच्छे से समझते हैं कि हमें एक ही आदमी से 4 लोगों का काम चाहिए। हम क्यों अननेसेसरी एक इंजीनियर को रखें, अगर हमें एक ऐसा आदमी मिले जो MBA का भी काम कर ले, इंजीनियरिंग का भी कर ले, चार्टेड अकाउंटेंट का भी कर ले, सारे इस तरह के काम कर ले, हम ये सारी चीज़ उसके अंदर ढूंढते हैं तो ये उस रिपोर्ट के अंदर निकल कर आता है। इवन ये तक पता चल जाता है कि आपके बच्चे का ब्रेन का डोमिनेंस क्या है। As far as psychology is concern, we are having two brain, left and right. तो जितने लोग यहाँ बैठे हैं, इवन आपके पेरेंट्स, आप या आपके बच्चे, कोई भी, अगर आप लोग लेफ्ट ब्रेन डोमिनेटेड हैं, इसका मतलब आप इंजीनियरिंग के लिए, मेडिकल के लिए, IAS के लिए, लॉजिक से रिलेटेड किसी भी फील्ड के लिए, वकालत के लिए बहुत अच्छे हैं। आपका पढ़ाई का जो स्टाइल है, पैटर्न भी बहुत डिफरेंट रहता है। आप टू the point answer ही याद कर सकते हो, बोर्ड पे लिखे आंसर्स नहीं याद किए जा सकते, कोई आपको डिक्टेट कराए नहीं बैठने वाला वो, क्योंकि आप टू the point answer करेंगे, लॉजिकली जचेगा तो ही दिमाग में उतरेगा, नहीं तो नहीं उतरेगा। लेकिन रेयर है, हमें पता ही नहीं होता है कि हमारी स्ट्रेंथ क्या है, हमारी ग्रास्पिंग पावर किस तरह की है, हम चीज़ों को लेते कैसे हैं। मैं आज दोनों चीज़ बताऊंगा। दुनिया से जो हम सीख रहे हैं, चाहे वो आंसर्स हो चाहे पेरेंट्स हो, वो हमारा ब्रेन कैसे लेता है और फिर हम जब रेस्पॉन्ड करते हैं, वापस निकालते हैं, तो वो कौन से वे से निकलते हैं, दोनों ही चीज़ होगी। इसलिए जो सर ने बात कही थी वो इंटरेस्ट वाली उसमें कवर हो जाएगी सर। इवन इसके अलावा एक चीज़ और पता चलती है, अच्छा राइट ब्रेन डोमिनेटेड है, musician, sports person, businessman, politics, singing, इस तरह के लाइन्स के लिए वो बच्चा बना है। उसका याद करने का स्टाइल भी ग्राफिकली वो चीज़ों को याद करता है। आप उसके सामने कोई इमेज बना के दो तो 100% याद होने वाला है, लेकिन अगर आपने उसको कुछ डिक्टेट कराने का कोशिश किया या कहा कि तो ये पॉइंट्स है इनको याद कर ले, नहीं होगा वो। स्कूल में से बहुत चैलेंजेस आते हैं जो मैं भी आपको बताऊंगा। इसके अलावा एक चीज़ और है जो पता चलती है, आपका बच्चा अकेले ज़्यादा काम कर सकता है या ग्रुप में ज़्यादा काम कर सकता है, अकेले ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकता है या कंपैरेटिवली ग्रुप में ज़्यादा परफॉर्म कर सकता है। जैसा मैम अभी कह रहे थे, सब कुछ अच्छा होते हुए भी वो ग्रुप में परफॉर्म नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि उसका ब्रेन बना ही नहीं है उसके लिए। अब आपके पास कोई ना कोई सोल्यूशन हो जिससे वो हम उसका रास्ता निकाल सके, उस पर तो बात करेंगे, बट पहले ये जानना जरूरी है कि उसका वो ब्रेन बना भी है क्या उसके लिए या नहीं बना, अननेसेसरी अपन वो इम्पोज कर रहे हैं उसको। उसके अलावा घर के काम कर सकता है कि नहीं, बाहर के काम कर सकता है कि नहीं। किसी किसी की राइटिंग बहुत बेकार होती है तो वो उसका फाइन मोटर स्किल्स कैसा है, घर के काम, राइटिंग, कईयों का थॉट प्रोसेस, जो कईयों का लिखने का कला वो भी बहुत अच्छी होती है, तो उसमें वो है कि नहीं है। उसका अगर आउटडोर एक्टिविटीज़ की बात करें, आलसी तो नहीं है, इंटेलिजेंट है लेकिन कॉपी नहीं करके आता, कुछ लिख के ही नहीं आता है। कई ऐसे खिलाड़ी मिलते हैं हमारे को, बहुत बच्चे मिलते हैं, वो उतना ही लिख के आते हैं जितने में पास हो जाएंगे, बाकी की मेहनत ही नहीं करते हैं। तो अलग अलग बेटर उसमें बच्चे मिलते हैं, वो सारी चीज़ इससे पता चलती है। इवन एक बहुत इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा इससे रिलेटेड, इस पूरे कंसेप्ट में एक चीज़ आपकी पता चलती है कि आपके बच्चे का ऑब्जर्वेशन कितना है। अगर वो ऑब्जर्वेशन उसका अच्छा है तो अगर वो मैथमेटिकल पार्ट स्ट्रॉन्ग नहीं भी है, वो अगर वीक भी है या लॉजिकली वो स्ट्रॉन्ग नहीं भी है, तो भी वो ग्रो कर जाएगा, एक्सट्रीम पे सक्सेस अचीव कर सकता है। क्यों? क्योंकि उसका ऑब्जर्वेशन अच्छा है। जिसका ऑब्जर्वेशन वीक होता है वहां सारे मामले बिगड़ते हैं। वहां इंटेलिजेंस का, ये आपने सुना होगा, पेरेंट्स कहते हैं दिमाग तो बहुत है लेकिन पढ़ता नहीं है, दिमाग तो बहुत है एक जगह बैठता नहीं है। क्यों? क्योंकि वो जो दिमाग बहुत है ना वो एक जगह लगता ही नहीं है। ऑब्जर्व करना तो बहुत बाद की बात है। ये सारी चीज इसके अंदर कवर होती है, ये सब आपका पता चलता है। उसके अलावा आपके बच्चे का आईक्यू लेवल कितना है और कैसे बढ़ाया जा सकता है, इंटेलिजेंट क्वोशंट, EQ कितना है, इमोशनल क्वोशंट कितना स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि जितने भी बच्चे हैं, जितने भी एग्जाम है उसमें EQ का कहीं दूर दूर तक लिंक नहीं है। इमोशनल क्वोशंट पहले बहुत अच्छा होता था क्योंकि जॉइंट फैमिलीज होती थी और समवेयर न्यूक्लियर भी है तो पेरेंट्स मिक्स रहते थे, बहुत सारी चीज़ें शेयर होती थी और अगर पेरेंट्स से फादर के आगे नहीं भी बोलते थे तो भी अनकहा एक रिस्पेक्ट रहता था। अभी तो सिचुएशन बहुत अलग है। इसमें यह पता चल जाता है कि आपका बच्चा इमोशनली वीक है या स्ट्रांग है। अगर वो वीक हुआ तो छोटी छोटी बातें उसके चुभेंगी और फिर वो इकट्ठी होती है और बाद में वो ब्रस्ट करती है। हो सकता है वो 10 साल बात करे, हो सकता है वो 20 साल बात करे। टची टाइप के बच्चे होते हैं, वो फिर किसी में मिक्सअप नहीं होते हैं। ये सब इस टेस्ट से पता चलता है। इवन अगर आप जैसा सर कह रहे थे कि उसके इंटरेस्ट का ही पता नहीं चलता है, इंटरेस्ट यहीं से घूम जाता है, जहां EQ पे जख्म लगा वहां इंटरेस्ट गया। उसके अलावा आपका बच्चा कितना क्रिएटिव है ये भी पता चल जाएगा, पर्टिकुलर किस चीज में क्रिएटिव है ये भी पता चल जाएगा। कई बार क्या अननेसेसरी हम चाहते हैं उस लाइन के अंदर जाए जो उसके लिए बहुत अच्छी आगे लिए ग्रो कर सकता है, लेकिन उसका इंटरेस्ट ही नहीं होता है क्योंकि उसमें वो क्रिएटिविटी उसकी होती ही नहीं और ब्रेन हमेशा क्रिएटिव चीजें पसंद करता है, हमें वो मौका ही नहीं मिलता है। आपके बच्चे में एडवर्स सिचुएशंस हैंडल करने की कैपेसिटी है कि नहीं, विपरीत परिस्थितियां, अगर एडवर्सिटी क्वेश्चन वीक है तो भी ग्रो नहीं कर सकता। क्यों? जैसे कई बच्चे हैं, जैसे आउट ऑफ 10, 10 में से मान लो किसी बच्चे को 4 क्वेश्चन या 5 क्वेश्चन आते हैं वो बिगाड़ के आ जाएगा, जबकि 5 क्वेश्चन अच्छे से आते हैं, अगर 2-3 और करेगा तो 70-80 स्कोर कर सकता है। लेकिन घबरा जाते हैं जिनका एडवर्सिटी क्वेश्चन हो रही है, और मेरे को तो 5 होते, बाकी 5 तो आते ही नहीं है, वो बिगड़ गया, वो 5 की जगह 3 ही सही करके आएगा, 2 ही सही करके आएगा और 2 में गड़बड़ियां कर आएगा किया हुआ। तो जहां 50 मिनिमम आना चाहिए था वहां 30-40 पे ही रह जाता है वो बच्चा, उससे ऊपर जा सकता है। जिनका एडवर्सिटी क्वेश्चन बहुत अच्छा होता है वो 50 तो करेंगे ही करेंगे, ऊपर भी 2-3 जगह हाथ पैर मार लेंगे, तो जो 50 से ऊपर 55, 60, 70 तक स्कोर कर जाते हैं। ये सारी चीज़ इस रिपोर्ट से पता चलती है। अब हम लोग क्या करते हैं, हमें जब आपके पूरे ब्रेन का एक्सरे हो जाता है, सब कुछ पता चल जाता है, उसके बाद में हम एक 10 डेज़ का वर्कशॉप करते हैं। उस 10 डेज़ के वर्कशॉप में हम आपके बच्चों को एक बाइनरल बीट म्यूजिक सुनाते हैं, 44 हर्ट्ज का एक मेडिटेटिव म्यूजिक कह सकते हैं जो वैज्ञानिकों ने तैयार किया, इसको एक बार रहने दीजिएगा। 44 हर्ट्ज का एक म्यूजिक सुनाते हैं, 20 ब्रेन जिम की एक्सरसाइज कराते हैं और डांस कराते हैं। उसका परिणाम है कि 10 क्लास के बाद जितने भी ये जो आपने वीकनेसेस बोले हैं, ये प्लस जो DMIT test के अंदर वीकनेसेस आए हैं, उन सब को एक तरह से चैलेंजेस को ओवरकम करना, खत्म करना, वो उस प्रोग्राम के थ्रू किया जाता है। अभी तक जो आपकी वीकनेसेस अगर आपने दूर ही कर दिया तो वो आपकी स्ट्रेंथ बन गई, तो हम वो वीकनेसेस ही दूर कर देते हैं, फर्स्ट पार्ट। सेकंड, 10 डेज के वर्कशॉप में जिस प्रोग्राम को हम यूज करते हैं इसको पीनियल ग्लैंड एक्टिवेशन, जिसके द्वारा जो बाइनरल बीट म्यूजिक हम सुना रहे हैं, 20 ब्रेन जिम के एक्सरसाइज करा रहे हैं, उसका अगर एक पूरा नाम कहा जाए तो वो पीनियल ग्लैंड एक्टिवेशन प्रोग्राम है जो हम बच्चों में यूज करते हैं। लाइक 10 डेज के वर्कशॉप में 4 घंटे की संडे संडे जो क्लास लेते हैं उसमें वो म्यूजिक सुनाना, एक्सरसाइजेस कराना, जिसके कारण 10 क्लास में आपका बच्चा इस लेवल पर आ जाता है, जो चीज़ उसको 1 घंटे में याद होती है वो केवल 15 मिनट में होने लग जाती है। जो याद किया है वो लंबे समय तक याद रहता है। अपनी एज से 3 साल मेच्योर हो जाते हैं, जो क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाए वो सॉल्व करने की कैपेबिलिटी आ जाती है, क्योंकि कई ऐसे क्वेश्चन से अपने साथ भी होता था, ये होते ही नहीं थे, तो अपन या तो उसको छोड़ देते हैं या खेलने चले जाते हैं थोड़ी देर के लिए कि यार बाद में फ्रेश माइंड से वापस करेंगे। ये कॉमर्स में भी होता है या मैथमेटिक्स में भी होता है, अब ये आर्ट्स का मुझे आइडिया नहीं है, ठीक है। सो मोर और लेस रीजन क्या है, वो कैपेबिलिटी उनमें आ जाती है, वो ग्रास्पिंग पावर इतनी अच्छी हो जाती है कि अगर कोई समझा रहा है तो चुटकियों के अंदर समझ में आ जाए और उसको सॉर्ट आउट कर सके, ये सारी चीज़ कवर होती है। इन सब के अलावा एक बहुत ज़बरदस्त टैलेंट बच्चों में आता है जिसके कारण हमें इतना रिकॉग्नाइज किया नेशनल इंटरनेशनल पे, या नासा विजिट कराया, यूएस रिकॉग्नाइज किया, वो ये हमारे बच्चे ब्लाइंड फोल्ड कर लेते हैं। मीन्स अगर आप उनकी आंख पे पट्टी भी बांध दो तो वो बंद आंख से किताब पढ़ना, कलर पहचानना, मोबाइल के मैसेज पढ़ना, पैरों से अखबार पढ़ना बेसिक है, हर बच्चा करता है, लेकिन हम इसके लिए नहीं आए। एक्सट्रीम ये है कि आपको जो पसंद आए ना किताब, अपने घर से वो किताब ला के हमारे बच्चों को दे दो, वो स्मेल करके और बता देते हैं कौन से पेज पे इमेज बनी है, they don't need to open that book, ठीक है, it's okay. लेकिन एक मैं यहाँ जरूर मैसेज कहता हूँ कि प्लीज़ ये मैसेज मत लीजिएगा कि हम कोई गांधारी धृतराष्ट्र बना रहे हैं, क्योंकि it is not a result कि वो ब्लाइंड फोल्ड कर रहा है, it is just a symptom to make you understand. भाई मैं ये कैसे प्रूव करूंगा आपके बच्चे की याददाश्त अच्छी हो गई, बोल्डनेस आ गई, कॉन्फिडेंस आ गया, तो कुछ तो मेरे को सबूत बतौर कुछ तो सिम्टम बतौर बताना पड़ेगा। तो वो ये है कि वो बच्चे जब आंखें बंद करके कर पाते हैं, that means that gland is activated, जिस पे अभी हम बात करेंगे, पीनियल ग्लैंड एक्टिवेट होता है, वो उसका एक सिम्टम है जिससे ये प्रूव हो जाता है कि बच्चे की याददाश्त अच्छी हो गई। इवन अब तो हमने इसमें एक प्रोग्राम और इंट्रोड्यूस कर दिया कि विद इन 10 डेज, 10 दिन के अंदर आपका बच्चा एक पूरी की पूरी बुक का जिस्ट याद करके आपको सुना सके, ये इस प्रोग्राम के अंदर इंक्लूड किया है ताकि ये इशू ही खत्म हो जाए। बच्चों का तो ले दे का एक ही हेडेक है पढ़ाई का, पेरेंट्स तो उससे जुड़ी 10 बातें सोचते हैं, बच्चे का पढ़ाई का ही होता है, तो वो हेडेक खत्म होता है, वो गंगा नहाए, तो वो इसके अंदर कवर हो जाता है। ये सारी चीज़ हम कराते हैं। बटन है ये आप उनकी आंख पे लगा दो ताकि ये आंख ही नहीं खोल पाए। अगर आंख खोलने की कोशिश करेंगे, इनकी आंख पे रुई लगी होगी, आंखों में रुई घुसेगी, आंखों से पानी आएगा, ये अपने आप ही रुई जो है दिख जाएगा कि इन्होंने देखने की कोशिश की है। ये टीवी वालों का खटका है, तो एक बार हम उसको यूज करते हैं। अभी चूंकि सर यहाँ पे खड़े हैं तो सर का सहयोग हो जाएगा हमारे लिए। और ये सर कॉटन अपनी आंख पे लगा लीजिए, बस आंखें ना खोले जाना ताकि इरिटेशन हो। अब ये कॉटन पट्टी सर की आंखों पे हम इसलिए बांध रहे हैं ताकि कॉटन से सर को, सर एक सेकंड, हाँ दिक्कत तो नहीं हो रही सर? ठीक, चलिए ओके। Now what's शुभ नाम सर? मनोज जी साहब नमस्कार। मैम थोड़ा सा मैम आप फ्रंट में अगर घूम देखना, बच्चे लोगों को बोलना नहीं है, देखते हैं रिकॉग्नाइज कर पाते हैं क्या। सर मैंने आपके आगे कितनी फिंगर्स कर रखी है अंदाजे से? तो कई लगा दें।
तीन की
हे प्रभु, ये तीन कब से हो गई? चलो that means the thing is clear कि दिख नहीं रहा है। मैंने वैसे एक उंगली खींची। ओके मैम आपके आगे मैंने कितनी फिंगर कर रखी है? कोई तुक्का ही लगाते हैं, स्कूल में भी लगाते थे। दो मैंने हाथ ही नहीं कर रखा आगे। गलत तो बताने थे, काय को हाथ उठाओ यार बिना मतलब। ठीक है, अभी एक चीज और करने वाला हूं। I am giving something, आपके सामने कुछ बीट्स दूंगा। I try to, अभी देखते हैं, सर से रिक्वेस्ट है sir, try to recognise that colour just is in your hand. आप सिर्फ रिकॉग्नाइज करने की कोशिश करें कि कौन सा कलर हो सकता है। प्लीज मैम एक बार आप नहीं, मैं आपके हाथ में तो दे रहा हूं मैम, आप दे नहीं। देखते हैं, let them decide, let them recognise कि कलर रिकॉग्नाइज होता है क्या। सर कोई आइडिया? कुछ भी तो पहले
लगा ये तो वाइट में।
तुक्के में व्हाइट है ये, चलो ठीक है, हाँ रेड है। <laughs> ये रेड था जिसको तो व्हाइट बताया, येलो था उसको रेड बताया। That means the thing is clear कि देखना संभव नहीं है, ये मुझे भी मालूम है, लेकिन फिर भी आपके सामने एक डेमो के लिए हम बच्चा जरूर लेके आएंगे। इतनी दूर से पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करके लेके आए ताकि यहाँ के बच्चों को बेनिफिट मिले, इसलिए what would I do. अभी कोई और भी, चलो ये न्यूज़पेपर दे दो यार, मैंने तो थोड़ा सा एक ट्राई और कर लेना, इसको पढ़ के देखो ना, कुछ पढ़ पा रहे हो क्या? नहीं है पॉसिबल। मैम आप ट्राई कर दो। अरे <laughs> हाथ में नहीं लिया, छोड़। ओके चलिए एक काम करते हैं, अभी कॉटन पट्टी सर की हटाते हैं और एक बच्चा आपके सामने खड़ा करते हैं। और मेरी पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है कि टेस्ट भी आप ही लीजिएगा, कॉटन भी आप ही बांधिएगा, पट्टी हम तो देते ही हैं लेकिन आप अपनी तरफ से भी दे सकते हैं। सर आप अब the boy is standing here in front of you, you may give any damn thing that you would like to ask. अरे
बिल्कुल sir.
now the boy is standing in front of you, आप कुछ भी दे सकते हैं जो पेरेंट्स देना चाहें। मैं बच्चों से नहीं बात कर रहा हूं, बच्चे बहुत एक्साइटेड हैं, इसलिए अभी थोड़ी देर के लिए पेरेंट्स से बात करूंगा। बच्चे तो देंगे ही, मुझे मालूम है, कल छोड़ा ही नहीं था तुम लोगों ने। यू में आप दे सकते हैं सर, कुछ भी दे सकते हैं, आप कुछ भी दे सकते हैं, जो आप आपका मोबाइल का मैसेज, आपकी करेंसी, आपका ID card, any damn thing that you would like to give, you may give.
इस पे यहाँ पे 2010 लिखा है, ऊपर ब्लैक कलर से मनोज कुमार लिखा है और यहाँ पे इंडियन ऑयल पानीपत रिफाइनरी लिखा हुआ है।
आप
ये किस लिए?
आप
बहुत इंपॉर्टेंट चीज है।
अरे लिफाफा नहीं, मतलब ली हुई चीजें ध्यान रखना।
ये 50 रुपए का नोट है। इस पे सीरियल नंबर लिखा हुआ है 5BR822933
एक मिनट, फिर से रिपीट करो,
जिसका एक करेंसी है प्लीज आप दीजिएगा नंबर उसका
5BR822933।
दीजिए, कुछ कप दीजिए,
ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है।
ये जियो सिम का पैकेट है और यहाँ पे एक वचन लिखा हुआ है, फिर उसके आगे एक बत्तख बनी हुई है। यहाँ बहुवचन लिखा हुआ है, फिर उसके आगे चार बत्तख बनी हुई है। पहला है एक बालक विद्यालय गया है, यहाँ पे लिखा है आज बालक विद्यालय गए। समारोह में नर्तक भी आया, समारोह में नर्तक भी आए। जंगल में भालू है, जंगल में भालू है। फिर भाई आया, भाई आए हैं। घर बन गया, घर बन गए हैं।
ठीक है। और ये बहुत
If a girl is ugly, look at her heart, not her face. If a boy is ugly, he is ugly.
Loud loud बोलो, loud.
Albert Einstein.
जरा लाउड
इस पे लिखा हुआ है if a girl is ugly, look at her heart, not her face. फिर एल्बर्ट आइंस्टाइन की फोटो बनी हुई है, फिर उसके नीचे लिखा है if a boy is ugly, he is ugly.
इनका कुछ बताओ।
सर ने वाइट कलर की शर्ट पहनी जिसपे ग्रे, ब्लू और पिंक, और दूसरे हाथ के में गोल्डन कलर की रिंग है। जिस हाथ में वॉच है उसी हाथ में लाइट ब्लू कलर का फोन है, ब्लू जीन्स है और ब्राउन कलर की बेल्ट है और रेड, ग्रे, ब्लैक कलर में शूज है।
पिकअप कर सकते हैं, you make it catch करा दो, मैं कैच कर लूंगा।
स्मार्ट वॉच है जिसपे ब्लू कलर और अंदर ऑरेंज कलर है। फास्ट ट्रैक की वॉच है। टाइम 5:55
डन। अभी किसी की ये किताब मेरे पास आई है, नो आइडिया कौन है, इसका नाम पता भी कुछ नहीं लिखा हुआ ऊपर। जिस किसी की भी बुक है, यहाँ पेरेंट्स सामने ही बैठे हैं, तो मैं एक काम करता हूँ, कोई बात नहीं यार, कोई फर्क नहीं पड़ता। आपसे रिक्वेस्ट है, मन में ये नहीं रहे। देखिए बुक आपके सामने है, मुझे तो आइडिया नहीं कोई 7th standard की बुक है, कोई भी पेज नंबर आप बोल दीजिएगा, बशर्ते उस पर कोई इमेज बनी हो। What you need is वो पेज नंबर बोल दीजिए, बुक को फ्लिप करके स्मेल करके बता देते हैं कि उस पर क्या इमेज बनी हुई है। Doesn't need to open that book. आप कोई भी बोल दो page number, let them decide, उन्होंने जो भी दिया है।
141। अच्छा, पेज नंबर 141 में क्या चीज है, क्या डिटेल्स है, प्लीज साइलेंट।
आप शोर करेंगे ये कंसंट्रेट नहीं कर पाएगा।
आपने दिया था पेज नंबर।
बनी हुई है। एक कमरे की इमेज है जिसपे टेबल है, टेबल के पास में एक डॉक्टर बैठा है, स्टेथोस्कोप लगा के रखा है। टेबल की तरफ उसका मुंह है, बगल में एक लड़की खड़ी है पिंक कलर की ड्रेस में, और पीछे की साइड दीवार पे दीवार है व्हाइट कलर की जिसपे कुछ शेल्फ्स हैं, एक फोटो लगी हुई है। आगे टेबल पे एक ब्लू कलर के, रेड कलर के कुछ आइटम्स रखे हुए हैं।
तो आप अपनी तरफ से रख दें, अदरवाइज मैं एज it is ही रख दूंगा। ये न्यूज़पेपर को भी रीड करते हैं बगैर कोई सेंस किए, इस तरह से देखे। जो सिस्टम जनरली हम यूज करते हैं वो ये नहीं करते हैं। तो कौन देगा सर, आप दे दें कोई भी पेज, कुछ भी पेज खोल के रखते हैं, ये पैरों से पढ़ना शुरू कर देंगे उसको, बस आप देख लीजिएगा हो रहा है कि नहीं।
रक्त पदों के लिए लंबित भर्तियों को जल्द से जल्द पूरा करें सीएम। फिर मुख्यमंत्री हर माह प्रगति की प्रार्थना करेंगे।